चलिए परमाणु की संरचना को एक बार फिर से देख लेते हैं। परमाणु के मध्य में केंद्रक होता है और उसके चारों ओर एक विशिष्ट परिक्रमा पथ में इलेक्ट्रॉन परिक्रमा करते हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन केंद्रक में होते हैं। प्रोटॉन में धनात्मक आवेश होता है और इलेक्ट्रॉन में ऋणात्मक आवेश होता है और न्यूट्रॉन में आवेश उदासीन होता है। हम जानते हैं कि वृत्त में त्रिज्या का अर्थ होता है वृत्त के मध्य से वृत्त के किसी बिंदु तक का अंतर। ठीक उसी प्रकार परमाणु में परमाणु त्रिज्या परमाणु के केंद्रक से उसके बाह्य कक्षा के बीच का अंतर होता है। किसी भी तत्व का परमाणु बहुत छोटा होता है, इसी कारण परमाणु त्रिज्या नैनोमीटर में गिनी जाती है। नैनोमीटर मापन की सबसे छोटी इकाई होती है एक मीटर, अर्थात ten raise to nine nanometre. जब हम परमाणु के आकार को नापते हैं तब हमें परमाणु की त्रिज्या को भी नापना पड़ता है। इसका मतलब होता है कि अगर किसी परमाणु में अधिक कक्षाएं होती हैं तब त्रिज्या भी अधिक होती है और इसी कारणवश परमाणु का आकार भी बड़ा माना जाता है। जैसे सोडियम Na की परमाणु संख्या 11, इलेक्ट्रॉन विन्यास 2 8 1 है और कक्षाओं की संख्या है 3। पोटेशियम K की परमाणु संख्या 19, इलेक्ट्रॉन विन्यास 2 8 8 1, कक्षाओं की संख्या 4। इसी कारण पोटेशियम की परमाणु त्रिज्या सोडियम के परमाणु त्रिज्या से अधिक है। अतः सोडियम की अपेक्षा पोटेशियम का परमाणु आकार भी बड़ा है। एक अन्य परिस्थिति में कक्षाओं की संख्या समान है पर उनमें स्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या अलग-अलग है। जैसे सोडियम का परमाणु संख्या 11, इलेक्ट्रॉन विन्यास 2 8 1 है और कक्षाओं की संख्या है 3, बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या 3 है। और मैग्नीशियम Mg की परमाणु संख्या 12 है और इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास 2 8 2 है, कक्षाओं की संख्या 3 और बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या 2 है। परमाणु के प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच आकर्षण होता है। अगर परमाणु के बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक है तब आकर्षण मजबूत होता है और इसीलिए त्रिज्या छोटी होती है, जिसके कारण परमाणु का आकार भी छोटा होता है। इसी कारण से मैग्नीशियम का परमाणु आकार सोडियम के परमाणु आकार से छोटा है। परमाणु द्रव्यमान। परमाणु के केंद्रक में उसका परमाणु द्रव्यमान केंद्रीभूत होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन केंद्रक में होते हैं।
प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या को परमाणु द्रव्यमान कहा जाता है। जैसे कि हम जानते हैं कि अणु तत्व का सबसे छोटा भाग होता है, इसी कारण परमाणु का द्रव्यमान निकलना बहुत कठिन होता है। इसी कारण सापेक्ष द्रव्यमान की संकल्पना सामने आई। किसी अन्य वजनदार द्रव्यमान के साथ तुलना से इसकी गणना की जाती है। इसके लिए हाइड्रोजन का द्रव्यमान एक माना गया है, क्योंकि हाइड्रोजन में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन और एक ही प्रोटॉन होते हैं। कुछ समय के बाद कुछ मामलों में कार्बन को भी संदर्भ के तौर पर लिया जाने लगा।